Hello guys, welcome here. जैसा कि लास्ट एपिसोड में देखा था हमने, चैन वुजिन को वो ट्रेजर बॉक्स मिल जाता है। जब वो उस बॉक्स को खोलता है तो उसमें से एक होलोग्राम निकलता है जो कि उस मास्टर का होता है जिसने ये ट्रेजर को रखवाया था, और जिसे देखने के बाद में चैन वुजिन बहुत शॉक्ड हो जाता है। हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक किया। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आए हैं वीडियो देखने के लिए तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करिएगा। अब देखते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं दोस्तों कि उस होलोग्राम को देखने के बाद में चैन वुजिन एकदम शॉक्ड हो जाता है और शॉक्ड होकर बोलता है, मुझे अब याद आया, यह खेल में वेस्टर्न सी से प्राप्त होने वाला ये लिन चैन के लिए सबसे बड़ा अवसर होना चाहिए। फिर कहता है, लेकिन अब मैंने गलती से उसके बजाय इसे मैंने ले लिया है। फिर सोचता है अब मुझे क्या करना चाहिए। वुजिन ये सोच ही रहा होता है, तभी उतने में वो होलोग्राम वाला आदमी उससे कहता है, दोस्त क्या हुआ, क्या सोच रहे हो तुम? उसकी ये बात सुनने के बाद में चैन वुजिन बहुत तेज हंसते हुए कहता है, <laughs> मैं चैन वुजिन हूँ, क्यूलिंग सेक्ट का वंशज। फिर कहता है, एक दिन ऐसा आएगा जब मैं दुनिया का सबसे पावरफुल इंसान बनूंगा। वुजिन की ये बात सुनकर वो होलोग्राम वाला आदमी एकदम शॉक्ड हो जाता है और उससे कहता है, अच्छा है, ये तो बहुत अच्छी बात है, केवल आप जैसा ही आदमी मेरे नाम को जानने योग्य है। फिर वो होलोग्राम वाला आदमी अपना इंट्रोडक्शन देते हुए बताता है वुजिन को, मैं हूँ हेवनली एम्परर जूजियान, इस दुनिया का लास्ट कल्टीवेशन करने वाला जो एसेंडेंट रिल्म तक पहुंचा। और फिर बताता है, और ये बात भी जानने वाला आखिरी कल्टीवेटर कि यह दुनिया नकली है, इस दुनिया में सारी चीजें बस भ्रम है, नकली है। वुजिन उसकी ये बात सुनने के बाद में एकदम घबरा जाता है और घबराते हुए बोलता है, क्या ये तुम क्या बोल रहे हो? और फिर दिखाते हैं हेवनली एम्परर जूजियान गुस्साते हुए कहता है, क्योंकि वहाँ कोई इमॉर्टल रिल्म जैसा कुछ नहीं है, मॉर्टल रिल्म से परे इटर्नल वॉइड है। फिर बताता है, ये सब झूठ है, फिर भी क्या आप अभी भी कल्टीवेशन करना चाहते हैं? और साथ ही अपनी स्पिरिचुअल पावर को बढ़ा रहा होता है। वुजिन इसकी ये बात सुनकर शॉक्ड फिर हो जाता है दोस्तों। आज ये वुजिन शॉक्ड ही हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है। और फिर मन में सोचता है, क्या ऐसा हो सकता है कि वह जानता हो कि ये दुनिया इससे पहले बस एक गेम थी। फिर सोचता है, जो कि सिस्टम द्वारा बनाई गई संबंधित जानकारी यहाँ गुइजू में छिपाई गई है। और तभी ये सोचने के साथ में हेवनली एम्परर को ग्रीट करता है और उनसे कहता है, मैं आपकी बात को समझता हूँ, लेकिन फिर भी मैं कल्टीवेशन करना जारी रखूंगा। वुजिन की ये बात सुनने के बाद में वो हेवनली मास्टर थोड़ा गुस्सा जाता है और गुस्से में अपनी चेयर का साइड पकड़ते हुए कहता है, नहीं, तुम इन सब चीजों को नहीं समझते हो। फिर गुस्साते हुए कहता है, मैं पिछले हजारों वर्षों से मैं पिछले हजारों वर्षों से इटर्नल वॉइड में कैद हूँ। फिर कहता है, आप इन सब चीजों को बिल्कुल नहीं समझते हैं। वुजिन इसकी ये बात सुनने के बाद में थोड़ा गुस्साते हुए कहता है, मैंने ये बात ठान ली है, ये मैं पक्का कह रहा हूँ कि मैं कल्टीवेशन जारी रखूंगा। वुजिन के इस तरह की दृढ़ संकल्प को देखने के बाद में वो हेवनली मास्टर थोड़ा शांत हो जाता है और शांत होकर कहता है, अच्छा अच्छा ठीक है, ये मैं हूँ जिसने अपना आपा भी खो दिया था। और फिर ये बात बोलने के बाद में वो अपना हाथ आगे बढ़ाता है और वुजिन से बोलता है, यहाँ मेरे पास आओ। फिर दिखाते हैं कि हेवनली एम्परर वुजिन से कहते हैं, मैं तुम्हें पुरस्कार के रूप में इमॉर्टल ची की एक लड़ी दूंगा। और दोस्तों मुझे नहीं मालूम है लड़ी का क्या चक्कर है। एम्परर की ये बात सुनने के बाद में चैन वुजिन स्माइल करते हुए एम्परर से बोलता है, क्योंकि आप मुझे इमॉर्टल चीज प्रदान की है तो क्या इसका मतलब ये है कि, कि मैं अपने लिए अपना रास्ता अपना सकता हूँ। वुजिन की ये बात सुनने के बाद में एम्परर हंसने लगते हैं। <laughs> फिर दिखाते हैं कि हेवनली एम्परर वहां से हंसते हुए डिसअपेयर होना स्टार्ट हो जाते हैं और वहां से जाते हुए कहते हैं ये तो बहुत बढ़िया है, मॉर्टल रिल्म में भी एक है जो मेरे साथ चलता है। और दोस्तों अगले सीन में दिखाते हैं कि वो एम्परर वहां पे हंसते हुए डिसअपेयर हो जाते हैं पूरे। वुजिन हेवनली एम्परर को ऐसे गायब होते हुए देख के थोड़ा शॉक्ड हो जाता है और शॉक्ड होके बोलता है हम्म बस इतना ही था क्या, उन्होंने तो मुझे कुछ नहीं बताया। फिर कहता है उसने मुझसे इतना बड़ा रहस्य पहले ही बता दिया था, उसने समान ट्रॉप का पालन क्यों नहीं किया। और तभी दिखाते हैं दोस्तों हेवनली एम्परर के जाते ही जो बॉक्स होता है वो नीचे गिर जाता है। फिर वुजिन देखता है उस बॉक्स को और देखने के बाद बोलता है अरे ये तो खाली है, इसमें तो कुछ नहीं है। और देखने के बाद कहता है वह ट्रेजर मैनुअल कहाँ गया जो वह मुझे देने वाले थे। फिर कुछ सोचकर शॉक्ड होते हुए कहता है क्या वह मुझसे पूछ नहीं सकता था उनकी विरासत को प्राप्त करें, या शायद मुझे पता लगाने के लिए एक प्रश्न दे कि कोई इमॉर्टल क्यों नहीं है और इसके पीछे कौन है। फिर कहता है कुछ भी क्यों नहीं है। फिर दोस्तों में दिखाते हैं सीन चेंज होता है और चैन वुजिन बहुत ज्यादा गुस्साया हुआ होता है और वो ऑक्टोपस के सामने आकर अपनी उंगली चिटकाते हुए कहता है हे तुम दोनों बताओ उसके बाद भी क्यों कह रहा था वो कि यह अच्छा है। वुजिन को इस तरह गुस्से में देख के वो ऑक्टोपस बेचारे घबरा जाते हैं और कहते हैं इंतजार करो, थोड़ा इंतजार करो, हम अपने मास्टर का निर्णय को नहीं समझते हैं कि वो कब क्या करने वाले हैं। और जैसे ही उस ऑक्टोपस ने बोला होता ये बात दोस्तों वुजिन उसकी गर्दन पकड़ लेता है और गर्दन पकड़ के कहता है तुम ही दोनों ने इसे छुपाया होगा, मतलब जो ट्रेजर आने वाला है दोस्तों उसकी बात कर रहा है, उसे मुझे वापस दे दो। तभी ऑक्टोपस बोलता है रुक जाओ, ऐसा मत करो। फिर सीन चेंज होता है और हमें दिखाते हैं कि इमॉर्टल रूम के आसमान में एक बड़ा सा क्रैक हो जाता है और तभी उस क्रैक में से कोई बहुत तेज लाइट बाहर निकल के आ रही होती है। वो इतनी ज्यादा फास्ट होती है दोस्तों कि वो बिल्कुल लाइट एक टूटते हुए तारे जैसी लग रही होती है। और तभी वहां पे कोई देखता है और उसे देख के कहता है हम्म ये क्या है। और दिखाते हैं वो एक बूढ़ा मास्टर होता है और वो देखने के बाद कहता है ये एनर्जी मुझे ऐसा लग रहा है कि ये एलेक्सर हो सकती है कोई। तभी दिखाते हैं कि एक गुफा के ऊपर से वो जो लाइट होती है दोस्तों वो निकल के जा रही होती है, जिसे कि नीचे कोई देख रहा होता है और हमको पता चलता है कि कोई और नहीं कोई बटरफ्लाई डीमन होती है। और फिर वो उस लाइट को देखने के बाद में एकदम शॉक्ड हो जाती है और शॉक्ड होके बोलती है अरे ये तो एक इमॉर्टल आर्टिफैक्ट है, एक इमॉर्टल आर्टिफैक्ट हमारे सामने आ गया है। और हमें दिखाते हैं कि वो आर्टिफैक्ट बहुत ज्यादा स्पीड में वही रिटर्न मार्केट की तरफ जा रहा होता है दोस्त, जहाँ पे वुजिन इस समय है। और तभी वो उस आसमान से बॉटम लेस की तरफ आ रहा होता है, बिल्कुल डायरेक्ट नीचे की तरफ। और हमें दिखाते हैं कि वो एलेक्सर बिल्कुल चैन वुजिन के सामने आके जमीन पे गिरता है और धमाका होता है, बूम, और चैन वुजिन अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहा होता है। हेलो गाइस, आई होप कि आपका एपिसोड देखने में मजा आया होगा और आगे बहुत मस्त एपिसोड होने वाले हैं इसके, और ज्यादा इंटरेस्ट बढ़ेगा आप लोग का। आपने अगर यहाँ तक वीडियो देख ली है तो प्लीज मेरा सपोर्ट करिए और हाँ सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करके जाइएगा। Thank you for watching my video, love you all.